खर्गोस को आपने अपनी लाइफ में या टीवी पर कभी ने कभी जरू देखा होगा। जो की आपके हाथ पर आराम से बैठ सकता है। इनके आँख, दांत और कान एक दूसरे से बहुत मिलते जुलते हैं। आपको शायद नहीं पता हो की खर्गोस कभी उल्टी नहीं कर सकते हैं। खर्गोस को हमेशा ज़्यादा फाइवर और कम प्रोटीन की चीज़ें ही खिलानी चाहिए। गास के अलावा ये फल, फल के बीज और सबजियां जैसी चीज़े भी खाते हैं। वैसे इनको गाजर खाना बहुत पसंद होता है। दुनिया के आदे से ज़्यादा खर्गोस उत्तरी अमेरिका यानि की नौर्थ अमेरिका में पाए जाते हैं। मादा खर्गोस को इंगिल्समें ड़ॉई और नर्खरगोस को बग कहा जाता है। आपको बता दें पाल्थू खर्गोस की उमर लगवग 10-12 साल के पीच में होती है। लेकिन ज़ंगली कर्गोस दोया तीन सालों से अधिक नहीं जी पाते हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि खरगोसों को सिर्फ पंजों में ही पसीना आता है, पंजों के अलावा फून के पूरे सरीज में कहीं भी पसीना नहीं आता है, एक खरगोस के सिर्फ 28 दाथ ही होते हैं, आपको बता दें, खरगोस के दाथ पूरी उमर बढ़ते रहते हैं, इसल प्रूंगने और सुनने की सकती काफी तेज होती है। इसके अलावा खर्गोस कलर ब्रैंट नहीं होते हैं। पर लाल और हरारंग ही ऐसे हैं जिनको वो सही तरीके से नहीं पहचान पाते हैं। इसके अलावा खर्गोस केवल अपनी नाक से ही सांस ले सकते हैं। खर्गोस को तेरना पसंद नहीं होता है, हालाकि वो तेरना जानते हैं। खर्गोस दो फिट से लेकर चार फिट तक हवा में भी कूच सकते हैं। खर्गोस शाकाहरी होते हैं और ये मास नहीं खाते हैं। व खर्गोष एक बार में पांस से आठ बच्चों को जन्म देती है जन्म के समय खर्गोष के बच्चे खुछ नहीं देख पाते हैं लगबग 10 दिन बाद इनको दिखना सुरू होता है खर्गोष के दोडने की रफ्तार और सतन 40 km प्रती घंटे तक होती है लेकिन दुनिया का और हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें अगर आपके कोई सवाल या सुझाव है तो वीडियो के कमेंट वाक्स में जाकर ज़रूर बताएं धन्यवाद